हैप्पी कृष्ण जन्माष्टमी। आप सभी को कृष्ण जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आ, आज का दिन बहुत ही पवित्र है, बहुत बड़ा दिन है मेरे लिए, तो बहुत बड़ा दिन है आज का दिन बोले तो आ, कृष्ण जन्माष्टमी का। आ, दो साल वो बैंगलोर में के जो कृष्ण जन्माष्टमी में अटेंड किया, आ, वो दो साल मैं कभी भूलूँगा नहीं कि किस तरह से मैंने कृष्ण जन्माष्टमी उस टाइम पे अटेंड किया और मेरे को उसका क्या फल प्राप्त हुआ, ये भी आ, मैं आपको शब्दों में बता नहीं सकता कि मेरे को क्या फल प्राप्ति वहाँ पे हुई है। आ, यही कहूँगा कि आज का दिन बहुत बड़ा दिन है, कृष्ण जन्माष्टमी का दिन, और भगवान श्री कृष्ण के लीला का बोले तो उनका जो पूरा जीवन, उन्होंने जो लीलाएँ यहाँ पे की, इस धरती के ऊपर की, तीन चीज़ें उन्होंने, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्रभु राम के बारे में अगर कोई ने पूछा तो क्या कहोगे, तो जो खुद टूट के भी, जो खुद टूट के भी किसी और को ना चुभे, वो तो सिर्फ प्रभु राम ही हो सकते हैं। और भगवान श्री कृष्ण के बारे में क्या कहेंगे, तो भगवान श्री कृष्ण के बारे में ये कहेंगे कि टूटे हुए को भी, चाहे कितने भी टुकड़े हो, चाहे कितना भी आप टूट चुके हो, उसे फिर से जोड़ने का काम अगर कोई कर सकता है तो वो सिर्फ मेरे द्वारकाधीश है। तो देखिए ना, एक ही भगवान के ये दोनों अवतार कितना आ, कितना आ, कितना साफ मैसेज दे रहे कि भगवान भगवान श्री राम खुद टूट चुके थे, लेकिन उन्होंने कभी किसी को तोड़ा नहीं। बोले तो वो इतने जख्मी होने के बाद वो कभी किसी को तोड़े नहीं। और भगवान श्री कृष्ण जिनका जन्म ही बचपन से ही दर्द में गया और अंत तक दर्द में रहे भगवान श्री कृष्ण, तो उन्होंने सबको जोड़ने का काम किया, धर्म के नाम पे जोड़ने का काम किया, मानवता के नाम पे जोड़ने का काम किया, प्रेम के नाम पे जोड़ने का काम किया। चाहे फिर वो मातृभूमि का महत्व बताना हो, मातृभूमि को हमने इस धरती को क्यों मातृभूमि कहा है, उसका उनके पूरे जीवन में उन्होंने जो आदर्श बताया वो हो, या फिर गौ माता की जो गौ सेवा करी भगवान ने तो वो गौ सेवा हो, चाहे चाहे अपने माता देवकी जी को कंस के अत्याचारों से मुक्ति दिलाई हो, उन्हें न्याय दिलाया हो, वो योगदान हो, चाहे कंस को मारा हो धर्म की रक्षण रक्षा करने के लिए, दुर्योधन को सजा दिलाई हो और वहाँ पे पांडवों को हस्तिनापुर पे स्थापित किया हो, तो ये पूरा भगवान का जीवन एक खुद टूटे हुए थे, लेकिन उन्होंने कभी खुद से किसी को तोड़ा नहीं, हमेशा जोड़ने का ही काम किया। पांचों पांडवों को हमेशा जोड़े रखे, हालाँकि पांचों पांडवों के दिमाग पाँच अलग थे, लेकिन उनको हमेशा से जोड़ने का काम भगवान ने किया वहाँ पे, और उन्हें न्याय भी दिलाया और उन्हें सिंहासन पे भी बिठाया और धर्म की स्थापना भी करके दिखाई भगवान ने। तो दोनों भी अवतार एक ही विष्णु के अवतार हैं। तो आज का दिन तो बहुत बड़ा है, क्योंकि भगवान ने, श्री कृष्ण भगवान ने यहाँ पे अपनी सारी मर्यादाएँ तोड़ी थी। तो आज आज के डेट में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि देश की जनता भी भगवान ने बताए हुए मार्ग पे चलना चाहिए, चाहे अपने मातृभूमि के लिए हो, चाहे अपने गौ माता के लिए हो, चाहे अपने माँ के लिए हो, हम सबने अपना योगदान देना चाहिए दोस्तों। वहाँ पे आज हमारा मातृभूमि जिस छल कपट से गुजर रही है, हम सबका दायित्व बनता है कि इस अज्ञान को हराया जाए। इस अज्ञान को कैसे हराओगे? तो इस अज्ञान को हराने के लिए आपको एकजुट होके नैतिकता भी स्थापित करनी है। खाली एकता हमारी हमारी एकता से काम नहीं होगा, तो साथ में हमें नैतिकता भी रखनी पड़ेगी। सरकार के हलत, हर गलत नीतियों के खिलाफ, हर गलत रणनीतियों के खिलाफ हम सबको आवाज उठानी पड़ेगी और समाज में ज्ञान हमें ही प्रकाशित करना पड़ेगा। अब ज्ञान प्रकाशित करने के लिए हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। और जैसे कि वंचित बहुजन आघाड़ी, वंचित बहुजन आघाड़ी आगे बढ़ चुकी है, चाहे वो आ, मेरे आ, नाहवी समाज के लोग हो, चाहे सुतार लोहार समाज के लोग हो, चाहे नावी ये जो कुंभार समाज के लोग हो, इन समाज को न्याय दिलाने के लिए या उनकी मदद करवाने के लिए, जैसे प्रकाश भाऊ अंबेडकर जी, मुख्यमंत्री उद्धव जी ठाकरे जी से मुलाकात लेके वहाँ पे उन्होंने जाके उनसे उनकी व्यथाएँ सुनाई और उनके प्रति क्या सरकार मदद कर सकती है वो बहुत अच्छे से बताया। तो लॉकडाउन में की कुछ अच्छी बातें इस इस कोरोना के षड्यंत्र में से कुछ अच्छी बातें सामने आई है। तो माननीय प्रकाश भाऊ अंबेडकर जी ने जो बात बोली है, इन गरीब समाज के लिए, इन पिछड़े समाज को मदद मिलनी चाहिए, कोई ध्यान नहीं दे रहा था उस टाइम पे, उन्होंने जाके सरकार से जो बातें की है, तो ये बहुत ही काबिल तारीफ है। और जैसे कि लॉकडाउन के खिलाफ, इस षड्यंत्र के खिलाफ अगर आवाज उठाने के लिए अगर कोई सामने आया तो वंचित बहुजन आघाड़ी अभी जो वो आंदोलन कर रहे हैं, तो मैं उन्हें बहुत सारी शुभकामनाएँ देता हूँ कि उनके इस आंदोलन से, उनके इस डफली बजाओ आंदोलन से सिर्फ लोगों के अंदर से।
कोरोना नाम का ये अज्ञान दूर नहीं होना चाहिए, ये लॉकडाउन नाम, नाम का शैतानी दूर नहीं होना चाहिए। तो उनके अंदर का अज्ञान, जो उनके पैदाश से जो अज्ञान बैठा है, जो पीढ़ियाँ ना पीढ़ियाँ अज्ञान बैठा है, वो भी दूर होना चाहिए। इस देश को, मेरे देश को दो बीमारियाँ हैं, बहुत बड़ी बीमारियाँ है जो चारों युग से चलते आ रही है, एक गरीबी और एक आ, कुपोषण। जैसे ये आपका अज्ञान, गरीबी और अज्ञान, ये दो चीजें दूर होनी चाहिए, कुपोषण दूर होना चाहिए दोस्तों। और हर बच्चे को राइट एजुकेशन मिलना चाहिए, सिर्फ एजुकेशन नहीं मिलना चाहिए, तो राइट एजुकेशन मिलना चाहिए, उसका चरित्र भी बनना चाहिए। रोजगार के साथ साथ हर बच्चे का एक अच्छा चरित्र भी बनना चाहिए दोस्तों। रह गया सवाल राम जन्मभूमि का, आज जो न्याय राम मंदिर का चल रहा है, कुछ लोगों को राम भगवान में आस्था है, वो खुश है कि मंदिर मंदिर हमें बन के हम भक्तों का, एक्चुअल उसके अंदर भक्तों का ही है, उसके अंदर भगवान का कोई योगदान नहीं, तो उसके अंदर भक्तों का योगदान है, क्योंकि उन्होंने पीढ़ियाँ ना पीढ़ियाँ भगवान का वहां पे सेवा किया है, भगवान का नाम स्मरण किया है। तो ये राम मंदिर उन्हीं के बदौलत आया है और आगे उन्हें ही टिकाना पड़ेगा। अब वो किस तरह से टिकाते हैं ये राम भक, राम भक्तों के ऊपर डिपेंड करता है। अपने देश के राजकारण से अपने राम मंदिर को कैसा बचा के रखते हैं ये राम भक्तों के ऊपर है, क्योंकि उनका यहाँ पे बहुत बड़ा योगदान है, तो उन्हीं की जीत है, ये सबसे बड़ी जीत तो उन्हीं लोगों की है। तो कुछ लोगों को राम मंदिर का न्याय होने के बाद किसी अन्य धर्म को नीचा दिखाने के लिए बातें कर रहे हैं दोस्तों। आ, मुझे नहीं लगता कि कोई भी धर्म, कोई भी धर्म किसी अन्य धर्म को नीचा दिखाने या किसी धर्म को गलत बताने के लिए आ, अपनी कोशिश करता है, और ये होना भी नहीं चाहिए। धर्म का विस्तार कभी नहीं होना चाहिए, धर्म का प्रचार होना चाहिए, किसी भी धर्म का विस्तार नहीं होना चाहिए दोस्तों। विस्तार बोले तो किसी के ऊपर अपन अपनी ताकत वर्चस्वित बताने की कोशिश कर रहे हैं, अपना वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं। जो विस्तार को हमेशा से भगवान ने लथाड़ा है, भगवान ने नकारा है, चाहे वो दुर्योधन का विस्तारवादी शैली हो, चाहे कंस की विस्तारवादी हो, भगवान ने वहां पे नकार दिया है। चाहे आ, चाहे रावण का वहां पे विस्तारवादी हो, वहां पे चाहे बाली का विस्तारवादी हो, तो भगवान ने हमेशा से विस्तारवादी सोच को भगवान ने वहां पे लथाड़ा है। यह आपको भी पता है कि इतिहास कैसा बना है हमारा और हमारी संस्कृति कैसे चलते आ रही है दोस्तों। तो हर किसी गरीब, कमजोर, मजबूर, हर लाचार, हर जीव सृष्टि को उसका अस्तित्व प्यारा होता है और हम मनुष्य योनि का कर्तव्य है कि सबका अस्तित्व अबाधित रहना चाहिए दोस्तों। तो आज जन्माष्टमी के नाते जैसा हम भगवान ने मैसेज दिया है कि सबको मिक्स करके एक ही काला बनाया है भगवान ने। भगवान ने अलग अलग डिश बनाए क्या? नहीं बनाए। भगवान ने एक ही डिश बनाई है, काला का डिश बनाई है। फिर उस काले के अंदर उन्होंने खट्टा भी लिया है, उसी के अंदर मीठा भी लिया है, उसी के अंदर तीखा भी लिया है और उसी के अंदर खारा भी लिया है और ऐसे करके भगवान ने काला बनाया था और सबके साथ मिलके खाया था वो काला। तो इस कृष्ण जन्माष्टमी को ऐसे ही मैं देश के जनता से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो सब साथ में मिल जाए और अपने अपने सरकार के गलत रणनीतियों के खिलाफ खड़ा हो जाए, क्योंकि देश में गरीबी पहले ही बहुत ज्यादा है दोस्तों, देश में अज्ञान पहले ही बहुत ज्यादा है और जो कुछ चल रहा है, जिस तरह से भारतीय सरकार हम जनता के ऊपर जो कानूने थोप रही है, हमें जो प्रथा, हमें जो दंड दिया जा रहा है, हमें जो तकलीफ दी जा रही है भारत सरकार की तरफ से, इसका निषेध होना चाहिए दोस्तों। इसका निषेध प्रेमपूर्ण भाव से होना चाहिए, इसका निषेध शांततापूर्ण भाव से होना चाहिए, ताकि सरकार को भी पता चल सके कि अब हमारी गलत रणनीतियां काम में नहीं आएंगी और देश की जनता एक हो चुकी है और हमें भी अब पीछे हटना चाहिए और देश के जनता को यहाँ पे आगे से हम गलत रणनीतियां, गलत बातें, गलत न्यूज के सहारे हम देश के जनता को आगे चल के बिल्कुल तकलीफ नहीं देंगे और ब्रॉडकास्टिंग का मिसयूज अब हम आगे चल के नहीं करेंगे। यही बात सरकार ने एक्सेप्ट करनी है दोस्तों। पैंसठ लाख पेंशनर्स को जिस तरह से सरकार ने तकलीफ दी है, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो, अच्छा लगता है क्या? मैं माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से पूछना चाहता हूं, क्या इन पैंसठ लाख परिवारों को, इन बुजुर्ग पेंशनर, इन गरीब पेंशनर, इन शोषित वर्ग के पेंशनरों को तकलीफ देके, इनको रोज का रोज आप झूठी बातें करके और इनके तरफ नहीं देख के आप कौन सा अच्छा काम कर रहे हो? भगवान के प्रति, इस देश के राष्ट्र राष्ट्र हित के प्रति आप कौन सा कर्तव्य निभा रहे हो? आपके आपके लेबर मिनिस्टर इन गरीब पेंशनरों के तरफ देख नहीं रही है और भारत की सरकार जो मेजोरिटी में होने के बावजूद इन पैंसठ लाख पेंशनरों का जिस तरह से अपमान कर रही है, इन्हें जिस तरह से प्रताड़ित कर रही है, इन्हें तकलीफ दे रही है, ऑलरेडी वो तकलीफ में है, अच्छा लगता है क्या? मैं माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से पूछना चाहता हूं कि आप लोग बहुत ताकतवर हो, आप लोग बहुत ताकतवर हो, आप सत्ता में हो, आज आपका पूरी दुनिया आपको मान रही है। आप दुनिया को यह नहीं पता है कि आप पैंसठ लाख परिवारों को तकलीफ दे रहे हो, पैंसठ लाख पेंशनरों को आप तकलीफ दे रहे हो, उनके दर्द के तरफ नजरअंदाज कर रहे हो। दुनिया को यह नहीं पता है, क्योंकि टीवी पे आप टीवी पे क्या प्रसारित करते हो तो आप अपनी वाह वाह प्रसारित करते हो, अपने बड़े बड़े कर्म प्रसारित करते हो, लेकिन अपने कुकर्म, अपने गलतियां कभी प्रसारित नहीं होने देते और इसी के चलते आपका विकास नहीं होता है, आपकी प्रगति रुक जाती है। इसीलिए मैं नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहता हूं, सबका साथ सबका विकास, आपने जो मूल मंत्र कहा है, आपने जो मंत्र दिया था, आपने जो नारा दिया था मोदी जी, वो नारा साबित नहीं हो रहा है, क्योंकि आप डायरेक्टली पैंसठ लाख पेंशनरों के दर्द को नजरअंदाज कर रहे हो। आपको क्या रीजन है इन गरीब पेंशनरों से आपने इनने आपको क्या तकलीफ दी है, मैं पूछना चाहता हूं। पिछली सरकार ने जो तकलीफ दी, आप भी वैसे ही तकलीफ दे रहे हो। क्या इन गरीब पेंशनरों ने आपको तकलीफ दी है? आप वो दुनिया को बता देंगे ताकि हमें भी पता चल सके कि हमारे गलतियों के वजह से माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी और लेबर मिनिस्टर, जिनका कर्तव्य था इन गरीब पेंशनरों को जल्द से जल्द न्याय दिलाने का, वो भी पूरी तरह से अपने जिम्मेदारियों को झटक के बाजू में जाके बैठ गए हैं, अपनी जिम्मेदारी भूल चुके हैं। तो पेंशनरों को भी पता चले कि उनकी ऐसे क्या कर्म थे जिसके चलते माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी ने पिछले छह सालों से उनके परिवारों को त्रस्त व्यस्त करके रख दिया है। दोस्तों, ये टीवी पे न्यूज नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी मैं एक बात कहना चाहता हूं कि भारत के पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहता हूं कि इन पैंसठ लाख पेंशनर्स को आप न्याय नहीं देना चाहते, मत दीजिए, लेकिन इन्होंने ऐसा क्या जुर्म किया है, अपने देश को ऐसी कौन सी बर्बादी की है, वो तो जरा बता दीजिए। आज तो बहुत बड़ा दिन है, आप भी आप भी गुजरात से हो, आपके पास आप ही के नगरी से द्वारका आती है, आपके गांव के पास से ही द्वारका आती है, जहां पे द्वारकाधीश श्री कृष्ण भगवान ने वहां पे आ, कई मंत्र दिए थे, देश के जनता को कई ऐसी बातें बताई थी जो आगे चल के देश के जनता ने फॉलो करना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती मेरे देश की, हमेशा से कुछ ना कुछ गलत होते आया और आज देश आपके सामने है कि अभी भी हमारी मेहनत, हमारे हमारे महान महात्माओं की मेहनत, जिस देश को आजादी दिलाने के लिए इतने बलिदान दिए और अभी भी शोषण है इस देश में। पैंसठ लाख परिवार तो ये डायरेक्टली दिख रहे हैं, ऐसे कितने परिवार होंगे जो शोषण से गुजर जा रहे होंगे, अपने ही अंदर ही अंदर घुट के मर रहे होंगे। तो आज बहुत बड़ा दिन है। माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहता हूं कि भगवान श्री कृष्ण आपको सद्बुद्धि प्रदान करे, लेबर मिनिस्टर को सद्बुद्धि प्रदान करे और इन गरीब पेंशनर्स को जल्द से जल्द न्याय मिलना चाहिए। नरेंद्र मोदी जी, आप मीडिया में हमारी न्यूज नहीं आने देना चाहते, आप देश के जनता तक हमारी आवाज पहुंचने नहीं देना चाहते, कोई बात नहीं नरेंद्र मोदी जी, लेकिन आपको भी एक बात ध्यान में रखना चाहिए कि भगवान अगर आप ना मदद करेंगे तो भगवान कहीं से मदद करेंगे और इन गरीब पेंशनर्स को जल्द से जल्द न्याय मिलेगा। लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि भारत शासन का नाम खराब हो, भारत सरकार का नाम खराब हो। मैं चाहता हूं मेरे भारत के पंतप्रधान को जब भी देखूंगा तो मुझे सल्यूट करने की भावना पैदा हो, वो ऐसे कर्म होने चाहिए और भारत का पंतप्रधान ऐसा ही होना चाहिए जो अपने देश के जनताओं की पीड़ाओं को बर्दाश्त नहीं कर सके, उन्हें न्याय कैसे दिला सके, उसे रातन दिन उसको यही अपने दिमाग में घूमते रहना चाहिए। लेकिन लेबर मिनिस्टर अपना दायित्व नहीं निभा रहे हैं, तो माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी ने तो भी सामने बढ़ के इन गरीब पेंशनर्स को न्याय दिलाना चाहिए था, जो बदकिस्मती से समय पे समय बर्बाद किया गया। और कितने पेंशनर मर चुके हैं, आप।
आप न्याय दिलाएँगे बोल के कितने पेंशनर इंतजार करते करते मर गए, कितने पेंशनर लड़ते लड़ते मर गए और कितने पेंशनर अपने ही घर में घुटते घुटते मर रहे हैं। लेकिन भारत के पंतप्रधान को वो संवेदनशीलता जागु, जागृत नहीं हो रही है और अन्याय के प्रति वो चीड़ जागृत नहीं हो रही है और न्याय के प्रति वो महत्वाकांक्षा उनके अंदर जागृत नहीं हो रही है। मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि तिहत्तर साल बाद भी, तिहत्तर साल बाद भी आज भी भारत के शासन के अंदर, भारत के खुद के आजादी होने के बाद तिहत्तर साल बाद भी कहीं भी समाज के अंदर शोषण और अन्याय ये अभी तक मिस नहीं हो, बोले तो यहाँ से निकल नहीं रहा है, अभी भी समाज के अंदर कूट कूट के भरा हुआ है। ये बहुत बुरी बात है। और मैं भारत के पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि पैंसठ लाख परिवार आपका इंतजार कर रहे हैं, दिन रात आपका इंतजार कर रहे हैं कि हमें आज न्याय मिलेगा, हमें कल न्याय मिलेगा, लेकिन अभी तक उन गरीब पेंशनर्स को, उस शोषित वर्ग को अभी तक न्याय नहीं मिला है। माननीय पंतप्रधान Narendra Modi ji, we are sometimes be fool but not always, we do not afraid to die because we are all on the border line of death. Exactly sir, but what's the use of sir Kumar Basu sir, Pinaki Kumar Basu sir, what message you have given here absolutely accepted, क्योंकि मैं खुद मानता हूँ लड़ते लड़ते जीना है, लड़ते लड़ते मरना है। हमारी बदकिस्मती है, हमारे को और कितने पीढ़ियों तक लड़ते लड़ते ही मरना है, भगवान को पता है, मुझे नहीं पता, लड़ते ही मरना है। हमारे नसीब में आजादी के सपने हमारे नसीब में कभी थे ही नहीं, लड़ते लड़ते ही मरना था। नौकरी करे, नौकरी करने के बाद में नौकरी करते समय कम तनख्वाहें दी गई, महीना भर भी तनख्वाहें बस नहीं होती थी हमें, इतनी कम तनख्वाहें दी गई। ऐसी कौन सी सूढ़ बुद्धि हम लोगों के साथ सरकार ने की या सूत्रधारों ने की, पता नहीं। फिर बाद में रिटायर होने के बाद Pension इतनी कम दी गई कि हमारा किस तरह से हमारे मेहनत का, हमारे संघर्ष का, हमारे बलिदानों का किस तरह से मिसयूज किया गया या हमें नजरअंदाज किया गया। बहुत बस बदकिस्मती है। आप जो कह रहे हो सही बात है, लेकिन sir Pinaki Kumar Basu sir, but my question is if if we have to if we have to fight and die, अगर if the country is making us, if the government is making us fool generation by generation, then what's the use of freedom, sir? Then what's the use of freedom? If the government is fooling us generation to generation, then what's the use of this freedom? And for this, and for this freedom, our Mahatmas given so much balidan, so much sacrifices. Then what's the use? What is going with this country? It's then it's better we could, we should be in uh, हम गुलामी में रहते थे तो अच्छा होता था सर, हम गुलामी में ही रहते थे तो अच्छा होता था, अंग्रेजों की गुलामी में ही रहना चाहिए था सर। क्या फायदा हुआ ऐसे आजादी का? पिछली सरकार ने हमें नजरअंदाज किया, अभी की सरकार हमें नजरअंदाज कर रही है, तो फायदा क्या हुआ? हमारे वोट का फायदा क्या है? हम जिसको चुन के दे रहे हैं वो करोड़पति बन रहा है, उसका मान सम्मान हो रहा है, लेकिन हम जो 35 साल 30 साल नौकरी कर रहे हैं उसका हमें मोबदला तक नहीं मिलता है, हमारा घर तक नहीं चलता है 35 साल नौकरी करके। दोस्तों दोस्तों पेंशनरों को रास्ते पे उतार के उनको लड़ने लगाना ये कोई प्रेरणा नहीं है, ये देश की बदकिस्मती है। देश के कानून में कहीं ना कहीं खोट है, मिलावट है, कहीं ना कहीं करोड़ों का करप्शन है। EPFO का देश के मजदूरों के प्रति यहाँ पे पार्शियलिटी है, उसी के चलते ये सब खेल चल रहा है। लेकिन अभी भी भारत की सरकार जागती नहीं है, न्याय दिलाने के लिए इतना विलंब हो रहा है। कोरोना जैसे ड्रामे करना पड़ता है इन लोगों को, देश के जनता के अज्ञान को बढ़ाना पड़ता है इन लोगों को। क्या फायदा हुआ भगवान का? भगवान ने एक बात कही थी कि दुर्यो दुर्योधन के साथ जब आ, आ, इनके आ, भीम के बेटे घटोत्कच मर गए, घटोत्कच को कुर्बान कर दिया, तो आ, आ, वहां पे आ, आ, भगवान ने अर्जुन से एक बात कही थी। अर्जुन ने कहा कहे कि कि और कितने बलिदान देने पड़ेंगे भगवान? तो भगवान ने कहा कि कितने भी बलिदान देने के लिए तैयार हूं, धर्म के लिए कितने भी बलिदान देने के लिए तैयार हूं, तुम जरूरत गिरी तो तुम्हें भी मरना पड़ेगा, मुझे भी मरना, खुद को भी मारने के लिए मैं तैयार हूं, लेकिन गलत इंसान के हाथ में शासन नहीं जाने दूंगा। तो ये इस पे से माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी को समझ में आना चाहिए कि उनका रोल कितना इंपॉर्टेंट है, भारत सरकार का रोल कितना इंपॉर्टेंट है। समाज में अगर एक इंसान गलत निकलता है तो आज उसका परिवार त्रस्त हो जाता है, एरिया में एक इंसान खराब निकलता है, एरिया खराब पर, परेशान हो जाता है। लेकिन पंतप्रधान, भारत शासन, अगर सरकार ही गलत निकले तो पूरी देश की जनता त्रस्त हो जाती है। क्या फायदा हुआ ऐसे ऐसे सरकार का मेजॉरिटी में आके जो गरीब, पीड़ित और शोषित वर्ग को न्याय नहीं दिला सकती, ऐसे सरकार का फायदा क्या दोस्तों? पिछले छह साल से भारतीय जनता पार्टी गरीब पेंशनरों को तकलीफ दे रही है, लेकिन कोई नहीं सामने आता है कि भारतीय जनता पार्टी को पूछा जा सके कि भाई आपकी वाहवाह थोड़ी सी बाजू में रखेंगे, आपने जो मीडिया को कैद करके रखा है, अपने पैरों तले रौंद के रखा है, ये कहीं तो चेंज होना चाहिए। क्यों नहीं आने देते भारत सरकार के गलतियां दुनिया के सामने? भारत सरकार का मान हम रखना चाहते हैं, लेकिन भारत सरकार ऐसे कर्म नहीं करती है।
पंतप्रधान को सल्यूट कैसे करूँगा मैं? पैंसठ लाख पेंशनर्स को वो पंतप्रधान रुला रहा है, तड़पा रहा है, उस पंतप्रधान को मैं सल्यूट कैसे करूँ? मेरी आत्मा भी नहीं साथ देती। क्या फायदा हुआ? ऐसे हम कहते हैं कि भारत महासत्ता बनने जा रहा है। अरे इतना पैंसठ लाख पेंशनर्स को आप न्याय नहीं दिला सकते तो देश में कायदा, लॉ एंड ऑर्डर कहाँ है? देश में सच में लॉ एंड ऑर्डर है क्या? और सरकार उसको मानती है क्या? सुप्रीम कोर्ट को सरकार मानती है क्या? सर्वोच्च न्यायालय के प्रति सरकार के अंदर आदर भाव है क्या? श्रद्धा है क्या? और फिर देश के जनता को लॉ एंड ऑर्डर पढ़ाना, डिसिप्लिन पढ़ाना, ये भारत सरकार को शोभता क्या? देश की जनता बहुत ईमानदार है मोदी जी, लेकिन सरकार इस बेईमान निकली तो कुछ नहीं कर सकते। जरा देखो राम भक्तों को, घर के अंदर ही रामनवमी उन्होंने सेलिब्रेट की। जरा देखो भीम भक्तों को, भीम जयंती को भीम भक्त घर से भीम जयंती सेलिब्रेट किए। रमजान को देखो, पूरे मुस्लिम भाइयों ने पूरा साथ दिया रमजान को। और कितना डिसिप्लिन आपको चाहिए था? आप खुद डिसिप्लिन है क्या? आपकी मेजॉरिटी सरकार खुद डिसिप्लिन है क्या? यह सवाल भारतीय जनता पार्टी ने अपने आप से पूछना चाहिए जो मेजॉरिटी में इतने सालों बाद मेजॉरिटी सरकार आई थी देश में, देश के जनता ने मेजॉरिटी सरकार चुन के लाई थी और मेजॉरिटी सरकार खुद के मुद्दों के पीछे लगी है, खुद के पक्ष विस्तार के पीछे लगी है। तेलंगाना में, तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी को सशक्त करने के लिए माननीय श्रीमान जेपी नड्डा जी अभी तेलंगाना जाके कार्यालयों का उद्घाटन कर रहे हैं। ये समय है क्या भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय बना के भारतीय जनता पार्टी को सशक्त करने का? ये समय है? पूरा देश बंद रखा है, देश की जनता परेशान है, त्रस्त है, और आप पार्टी के कार्यालय बना रहे हो। तेलंगाना में कार्यालय बनाने की क्या आवश्यकता थी? अभी आपको तेलंगाना में कार्यालय बनाने की आवश्यकता है क्या? पेंशनरों का न्याय ज्यादा इंपॉर्टेंट है या आपको पार्टी के कार्यालय ज्यादा इंपॉर्टेंट है? वो पेंशनर बेचारे रोज रोते रोते मर रहे हैं और आप पार्टी का विस्तार देख रहे हैं, सरकारें गिरा के खुद की सरकारें बनाने का देख रहे हो। क्या है ये? ये किस तरह की सरकार मेरे देश में आई है? कौन सा है, कौन सा राम राज्य स्थापित करना चाहती है भगवान को पता है, मेरे को तो नहीं समझ में आ रहा है। जिस राम राज्य में जन दुख पीड़ाओं को दूर करना ये कर्तव्य था, वो राम राज्य कहाँ है? और भारतीय जनता पार्टी कौन सा राम राज्य इस देश को देना चाहती है, वो मेरे को नहीं समझ में आ रहा है।
कितने कितने आंदोलन भारतीय जनता पार्टी एक्सपेक्ट करती है पेंशनरों के द्वारा और कितना इंतजार करवाएगी? और 15 अगस्त को 15 अगस्त को यह भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को अच्छा तो भी लगेगा क्या तिरंगे को सल्यूट करने को? जो पैंसठ लाख परिवारों को पिछले छह सालों से घुमा रहे हैं, सता रहे हैं, झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का डिसऑनर करते जा रहे हैं, ऐसी सरकार 15 अगस्त कैसे सेलिब्रेट कर सकती है? और इनको मान मिलना चाहिए क्या? लॉ एंड ऑर्डर खाली देश के जनता के लिए है, पंतप्रधान के लिए, लेबर मिनिस्टर के लिए कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। दोस्तों, सवाल सवाल के घेरे इनके साथ हमेशा रहेंगे, क्योंकि ये लोग जो कर रहे हैं ये बेहद गलत चीज है। और देश के जनता को मैं एक ही कहूंगा, मैं मेरा विषय खत्म करता हूं। कृष्ण जन्माष्टमी में भगवान श्री कृष्ण आपको सबको सद्बुद्धि दे, देश के समस्त जनता को भगवान श्री कृष्ण सद्बुद्धि दे और अपना अज्ञान दूर करे और अपने देश को जल्द से जल्द चालू करे और अपने देश में लोकशाही का महोत्सव सेलिब्रेट करे। सरकार साथ नहीं दे रही है तो जनता ने करना चाहिए आगे बढ़ के और अपने देश को अज्ञान से दूर करना चाहिए। कोरोना का छल कपट दूर होना चाहिए, कोरोना का जो हमारे ऊपर जो झूठ थोपा गया वो दूर होना चाहिए और देश में एक लोकशाही का महोत्सव होना चाहिए और यूनिटी सामने आनी चाहिए। सब लोग अपने अपने कामकाज पे ध्यान दीजिए और पेंशनरों को न्याय मिलेगा या वो ऐसे ही मर जाएंगे वो भगवान जाने, भारत के पंतप्रधान जाने, इन गरीब पेंशनरों को वो न्याय दिलाना चाहते हैं, लेबर मिनिस्टर जाने उनका दायित्व क्या है वो खुद ही जाने। क्या देश के जनता ने इन लोगों को कोई कमी की है दोस्तों? आप मेरे को बोलिए, हजार रुपए Pension लेके जी रहे हैं हम लोग, लेकिन पंतप्रधान को किसी चीज की कमी है क्या? लेबर मिनिस्टर को किसी चीज की कमी है क्या दोस्तों? मेरे को बताइए आप। घूमने फिरने के लिए इन्हें किसी चीज की कमी है क्या? भारत के पंतप्रधान को घूमने फिरने के लिए, लेबर मिनिस्टर को फाइव स्टार ऑफिस के इतना बड़ा आलीशान ऑफिस है, इतने सारे यंत्रणाएं उनके साथ है, इतनी सारी फैसिलिटीज है, तो फिर देश के जनता के समस्याओं का निवारण करने को लेबर मिनिस्टर अशक अकार्यक्षम क्यों हो गए? क्या भारत के लेबर मिनिस्टर देश के सामने आके बताएंगे कि हम क्यों पेंशनरों को सता रहे हैं बोल के, सुप्रीम कोर्ट का डिसऑनर कर रहे हैं बोल के बताएंगे क्या भारतीय जनता पार्टी? सच्चाई सच्चाई के बारे में छप्पन इंची कौन है? मैं माननीय राहुल गांधी जी सर से भी कहना चाहता हूं, राहुल राहुल गांधी सर, आप ही कांग्रेस के अध्यक्ष हो, क्योंकि 2014 में जब कांग्रेस पार्टी हारी थी और 2019 में जब कांग्रेस पार्टी हारी, तब भी आपने जिस नैतिकता से जिम्मेदारी ली, वही आप पार्टी के अध्यक्ष बने हो। मैं राहुल गांधी सर से भी कहना चाहता हूं कि अभी तो भी वो पेंशनर्स के लिए सामने आए और जल्द से जल्द इन गरीब पेंशनर्स को न्याय दिलाने के लिए माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से बात कीजिए, क्योंकि ये पॉलिटिकल केस नहीं है। आप सभी को दुआएं मिलेंगी, जो जो पॉलिटिकल पार्टी सामने आके ये करेगा सभी को दुआएं मिलेंगी। गरीब पेंशनर आपको दुआओं के सिवा कुछ नहीं दे सकते। एक देश में सौहार्दपूर्ण वातावरण, एक सार्वभौमत्व और एक सुख शांति का वातावरण आप ला सकते हो सर। आप माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी से मिलिए और गरीब पेंशनर्स के बारे में जल्द से जल्द फास्ट ट्रैक में न्याय दिला दीजिए सर। डायरेक्ट इन गरीब पेंशनर्स के अकाउंट में पैसे आ जाना चाहिए, उनके मेहनत का पैसा बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए। जो भी एरियर है, जो भी उनका एरियर है, पूरा ब्याज के साथ आना चाहिए, इंटरेस्ट के साथ। और जो पेंशनर्स मर चुके हैं उनके पत्नियों को पूरी Pension मिलनी चाहिए, और जो पेंशनर और उनकी पत्नी दोनों भी मर चुके हैं उनके बच्चों को पूरा पैसा ब्याज के साथ मिलना चाहिए। मैं नहीं चाहता सरकार इन गरीबों का पैसा रख ले और ये EPFO इन गरीबों के पैसों के ऊपर मजा करे। मैं नहीं चाहता हूं उन गरीब जिसके मेहनत का पैसा उसे मिल जाना चाहिए, एक भी रुपया सरकार ने दबाना नहीं चाहिए। पहले ही उनके साथ बहुत अन्याय हुआ है। ठीक है, आ, मैं मेरा विषय खत्म करता हूं और समस्त देशवासियों को कृष्ण जन्माष्टमी की ढेर सारी बधाइयां। भगवान श्री कृष्ण सबके अंदर वो शक्ति प्रदान करे कि हम अपने अज्ञान को दूर करके अपने देश के अंदर एक सुख शांति का वातावरण कायम करें। राष्ट्रहित सर्वोपरि, देशभक्ति सर्वोपरि। कृष्णम वंदे जगद्गुरुम, कृष्णम वंदे जगद्गुरुम। और जाने से पहले आखिरी बार एक बात करना चाहता हूं कि आप सभी देशवासियों ने आगे से अपने देश के प्रति, अपने देश के जीडीपी के प्रति आ, हमेशा अलर्ट रहना चाहिए। और जहां कहीं भी गलत दिखे, सरकार की अगर कोई भी गलत, कोई भी रणनीति अगर आपको गलत दिखे, समय चलते देशवासियों ने वहां पे ही उसे अंकुश लगाना चाहिए, नहीं तो ये पैंसठ लाख पेंशनरों के जैसी केस सालों साल पेंडिंग रख दी जाएगी दोस्तों। ठीक है, जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत, ज्येष्ठ भारत श्रेष्ठ भारत, ज्येष्ठ भारत श्रेष्ठ भारत। नैक कमिटी जिंदाबाद, नैक कमिटी जिंदाबाद। अशोक राउत सर आगे बढ़िए, अशोक राउत सर आगे बढ़िए। सत्यमेव जयते। Thank you so much दोस्तों।